सोलिस yanmar जापान की कंपनी ने निकाला पहला बिना क्लच का ट्रैक्टर। इसमें क्लच की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिक बटन से आप पीटीओ सापट कंट्रोल कर सकते हैं। गियर की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं जो इंटरनेशनल ट्रैक्टर लिमिटेड ने सोलिस yanmar ब्रांड के तहत भारत में ट्रैक्टर की वाई एम थ्री श्रृंखला लॉन्च की है। सोलिस yanmar कंपनी ने रोबोटिक स्टाइल ट्रैक्टर निकाले हैं। पहला वाई एम तीन सौ अड़तालीस ए, दूसरा वाई एम तीन सौ बयालीस ए। ये दोनों ट्रैक्टर भारत में लॉन्च किए हैं। इन ट्रैक्टरों का किसान भाइयों को बड़ी ही बेसब्री से इंतजार था। किसान भाइयों का इंतजार हुआ ख़त्म। तो दोस्तों, मैं इनके फीचर्स के बारे में आपको बताऊंगा। इस वीडियो में आपको ए टू जेड संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। इसके बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। किसान भाइयों, पहली बात तो ये जो सोलिस yanmar कंपनी है, ये जापान की कंपनी है, 110 साल पुरानी है। पहले यह इंजन सप्लाई करती थी। 2011 में इसने अपना पहला ट्रैक्टर बनाया था। अब भारत में इसने दो ट्रैक्टर निकाले हैं, वाई एम तीन सौ अड़तालीस ए, वाई एम तीन सौ बयालीस ए। एक 48 हॉर्स पावर का है, दूसरा 42 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है। तो किसान भाइयों, मैं आपको वाई एम तीन सौ अड़तालीस ए के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। अब हम आपको इसके फीचर्स के बारे में बताते हैं। इसके जो बोनेट की शेप दी है, एरोडायनेमिक प्लेन टाइप से शेप दी हुई है, जो कि हवा को चीरते हुए निकलेगी। विदेशी कंपनी है, कुछ तो स्पेशल होना था। लाइट की बात करें किसान भाइयों, तो इसमें चार प्रोजेक्टर लैंप दिए हुए हैं, जैसे कि हमारे कारों में होते हैं। इतने शानदार तरीके से एडजस्ट किए हैं कि रात में भी हमारे किसान भाइयों को किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आने वाली है। दोस्तों, बोनेट ओपनिंग बहुत ही स्मूथ है और 90 डिग्री पर खुल जाता है। स्पेस बहुत ज़्यादा है। इसकी जो इंजन है, इसकी बात करें तो यह चार सिलेंडर इंजन है। यह चौंतीस उनचास सीसी का इंजन है, जो 207.4 एनएम का टॉर्क उत्पन्न करता है। 16 वाल्व हैं, एक सिलेंडर में चार वाल्व हैं। नॉर्मल इंजन है। यह खुद सोयल yanmar कंपनी के डिज़ाइन किया गया है। इसमें मोनो प्लंजर है, जो एक प्लंजर चारों सिलेंडर को तेल सप्लाई करता है। मोनो प्लंजर, इसकी खास बात यह है कि जितनी ट्रैक्टर पर लोड होगा उतना तेल सप्लाई करेगा। किसान भाइयों, अगर इसके साइलेंसर की बात करें तो इसका साइलेंसर बहुत ही शानदार तरीके से एडजस्ट किया है, जैसे कि हमारी कारों में होता है। नीचे की तरफ जो लोग बागवानी खेती करते हैं, यह हमारे खेत के आसपास जो पेड़ लगे होते हैं, इसमें साइलेंसर लगने का खतरा रहता है, वह समस्या अब दूर हो गई है। मैंने देखा बहुत किसान भाई अपना साइलेंसर कटवाकर छोटा करवाते थे, उनका विशेष ध्यान रखा है। फिलहाल अभी तक यह फोर बाई फोर ही उपलब्ध है। इसमें सिक्स स्टेज कूलिंग सिस्टम, आगे की तरफ जाली है, दो साइड की तरफ जाली है, एक ऊपर की तरफ जाली है। आगे से और साइडों से हवा लेकर ऊपर की तरफ निकाल देता है। इससे इंजन की जो गर्मी होती है वो बाहर निकल जाती है। इंजन हीट होने की समस्या कभी भी देखने को नहीं मिलेगी। इसमें एक और विशेषता है, यह वाइब्रेट फ्री ट्रैक्टर है। इसमें कोई वाइब्रेटर नहीं है। आप कितने भी घंटे बैठकर आसानी से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें किसी भी तरह का कोई कंपन नहीं है। इसका टर्निंग रेडिएशन जो अगले टायरों का कट है वह सबसे ज़्यादा है। इतना किसी भी ट्रैक्टर में आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके गियरों की बात करें तो इसमें 16 स्पीड है, चार लो, चार हाई, चार फॉरवर्ड, चार रिवर्स, तो टोटल हुए 16 स्पीड। इसके जो गियर की क्वालिटी है बहुत ही बेहतर नंबर एक क्वालिटी है, जिसमें आप एक उंगली से आसानी से लगा सकते हैं और निकाल सकते हैं, बिल्कुल एक कार की तरह। आपको बिल्कुल पता नहीं लगेगा कि आपने गियर लगाया या नहीं लगाया। दोस्तों, टेक्नोलॉजी जो पीटीओ सापट है, इसमें लीवर का काम खत्म कर दिया है। उसमें एक सिर्फ एक बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। इस बटन को हमें दबाकर हल्का सा घुमाना है, पीटीओ स्टार्ट हो जाएगी। इसे हम पुश करेंगे, यह बंद हो जाएगी। गियर और क्लच का काम भी ख़त्म। इसके अंदर ऑटोमेटिक हाइड्रोलिक क्लच है। इसकी पीटीओ बयालीस हॉर्स पावर की है। चलिए किसान भाइयों, अब टायरों की बात करते हैं। इसमें जो पिछले टायर हैं तेरह छः अट्ठाईस के हैं, जो अगले हैं आठ जीरो अठारह के हैं। इस ट्रैक्टर में रिम भी कुछ आधुनिक हैं, जैसे कि कुछ लोग अपने टायर बाहर करना चाहते हैं तो उनके लिए हमें पहले रिमों को मॉडिफाई कराने की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन जापान की कंपनी ने रिमों में पहले से ही सिस्टम दिया है। आप कितने भी अंदर कितने भी बाहर कर सकते हैं अपनी सहूलियत के हिसाब से। फ्रंट में भी बैक में भी दोनों रिमों में यह सिस्टम उपलब्ध है। डीजल टैंक की बात करें तो किसान भाइयों 50 लीटर का डीजल टैंक है। दोस्तों, इसका डीजल टैंक पीछे की तरफ दिया हुआ है। दोस्तों, अगर हम इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की बात करें तो 1600 केजी तक वजन उठा सकती है। किसान भाइयों, अगर इसकी कीमत की बात करें तो नौ लाख बीस हज़ार रुपये है। जो दूसरा वाई एम तीन सौ बयालीस है उसकी कीमत की बात करें तो आठ लाख पचास हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस है। बाकी आप अपने नज़दीकी शोरूम पर जाकर कंफर्म कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।